तो गाइस फाइनली हमारे पास में Lava Agni टू आ चुका है और भाई ये मुझे पड़ा है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए का because मेरे पास Lava Agni वन नहीं था, वरना तो मैंने टू थाउज़ेंड रुपीज का एक और कूपन कोड पा लिया होता और अमेज़न पे लगा के मुझे ये पड़ जाता अठारह हजार रुपए का। लेकिन फिलहाल पड़ा है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का और लिया है सिर्फ आपके लिए ताकि आपको पूरी सच्चाई बता सकूं इस फोन के बारे में। यहाँ पे काफी ज्यादा हाइप बनी हुई है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो है ना इसके यूआई को लेकर के, इसमें Bugs तो नहीं है, Camera कैसा है। सबसे पहले तो मैं बता दूं, यहाँ पे जैसे ही हम यहाँ पे बॉक्स को ओपन करते हैं यहाँ पे देखने को मिल जाता है एक स्मार्टफोन। स्मार्टफोन को फिलहाल अगर हम लोग रख दे साइड में तो नीचे हमें देखने को मिलता है एक और बॉक्स जिसके अंदर टीपीयू केस देखने को मिलता है जिसकी क्वालिटी थोड़ी सी सॉफ्ट सॉफ्ट सी है। यहाँ पे शायद से आप एक नया टीपीयू केस ले ले तो ज्यादा बेटर है। लेकिन इसके अलावा देखने को मिलता है सिक्सटी सिक्स what का चार्जर और साथ ही में type C to type C की एक चार्जिंग केबल, जो कि चार्जर भी टाइप सी वाला ही है। तो गाइस बैक से तो ग्लास बॉडी मिलती है और काफी ज्यादा अमेजिंग सा डिजाइन देखने को मिलता है। और बोला जाता है कि फ्रंट की तरफ रीएनफोर्स ग्लास यूज हुआ है जिसकी वजह से प्रोटेक्शन इसकी और भी ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन क्या स्क्रैचेस आते हैं, क्योंकि गाइस यहाँ पे फ्रंट में ना मुझे कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है और इसके ऊपर कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ नहीं आता है। साथ ही साथ में गाइस यहाँ पे ये होल्ड करने पे ना काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट फीलिंग देता है because ये ज्यादा चौड़ा नहीं है, यहाँ पे इसकी लेंथ लंबी है। सिंगल हैंड से तो वैसे भी आप यूज कर नहीं पाएंगे because इसकी लेंथ इतनी ज्यादा लंबी है कि आपको दूसरा हाथ लगाना ही पड़ेगा। लेकिन फिर भी ये फोन इन हैंड फील में मुझे काफी ज्यादा प्रीमियम फीलिंग देता है। और साथ में बता दूं भाई इसके अंदर कोई भी थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं मिलता है, स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलता है, I R blaster नहीं मिलता है। लेकिन बॉक्स के अंदर आपको टाइप सी टू थ्री पॉइंट फाइव एम का कन्वर्टर देखने को मिल जाता है। लेकिन गाइस यहाँ पे जब फोन को मैंने ऑन किया तो सबसे ज्यादा शॉकिंग चीज मेरे लिए पता क्या थी, यहाँ पे इनका यूआई प्योर एकदम एंड्रॉइड एक्सपीरियंस है, लेकिन फिर भी इसके ऊपर कोई ना कोई स्किन तो इन्होंने यूज करी है। Because guys इसके अंदर आपको लावा केयर का एप्लीकेशन देखने को मिलता है और भी कुछ लावा की ड्यूरा स्पीड वगैरह वाली चीजें देखने को मिलती है, ऑप्टिमाइजेशन के लिए भी गेम बूस्टर वगैरह भी देखने को ना मिलता है। और इसकी यूएसपी है ना वो है भाई एडलेस। जी हाँ, बिल्कुल भी एड नहीं आएंगे और ना ही कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। जो भी एप्लीकेशन है वो या तो गूगल की है या तो लावा की एक आध दो एप्लीकेशन है। तो एक ड्रॉबैक है कि इसके अंदर गूगल डायलर ही आपको यूज करना पड़ेगा, जिसमें कि गूगल आंटी बताएंगे जब भी आप किसी का फोन रिकॉर्ड करेंगे तो बता देंगे कि भैया आपका फोन रिकॉर्ड हो रहा है। साथ ही में गाइस यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर तो देखने को मिलता है, लेकिन जो डिस्प्ले है ना उसकी क्वालिटी से मैं बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ। यहाँ पे इसकी ब्राइटनेस इतनी ज्यादा मुझे देखने को मिली कि मैं शुरुआत में बहुत ज्यादा शौक था, लेकिन इसकी ब्राइटनेस की वजह से मुझे एक प्रॉब्लम देखने को मिली। देखिए जब भी आप डिस्प्ले को ब्राइटर लेवल पे लेकर के जाएंगे तो डिस्प्ले का बार वो जैसी रेड होता है वहां पे लिख के आता है स्क्रीन ट्रू ब्राइट, और जब भी आप इस पे रख करके इवन रात में सोएंगे भी ना तो सुबह आपको एक marginal decrease in the battery percentage देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप स्क्रीन की ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम करके तो इतनी ज्यादा बैटरी ड्रेन का इशू नहीं मिलेगा। और यहाँ पे मैं वॉइस ओवर एनआर दिया हुआ है, मतलब 5G तो दिया ही दिया हुआ है, थर्टीन 5G के बैंड के साथ में आता है, और वॉइस ओवर एनआर की वजह से कॉलिंग वगैरह भी 5G पे ही आप कर पाएंगे। साथ ही में गाइस इसके अंदर आपको एट जीबी की रैम, टू फिफ्टी सिक्स वाली स्टोरेज देखने को मिलती है। डायनेमिक रैम भी आपको देखने को मिलती है एट जीबी की, जिसको आप एक्सपेंड करके यूज़ कर सकते हैं। लेकिन गाइज़ यहाँ पे हमने जो स्पीड टेस्ट परफॉर्म किया था, उसके अंदर रैम मैनेजमेंट में थोड़े से इश्यूज देखने को मिले हैं। कुछ एप्लीकेशन हैं जो कि क्लोज हो जाती हैं, जो कि दूसरे फोन में क्लोज नहीं हो रही थी, लावा के फोन में क्लोज हो जा रही थी। एंड इवन गाइज़ इसके अंदर फॉल्स टचेस का भी कभी कभी देखने को मिला है। यहाँ पे खासकर जब मैं कैमरा एप्लीकेशन को यूज करता हूँ तो उसमें बहुत सारे Bugs भी हैं। एक तो ना बग ये है कि भाई अल्ट्रा वाइड में आप वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे। दूसरा बग ये है कि जैसे ही आप यहाँ पे कैमरा ऐप को ओपन करें, वीडियो में आप शिफ्ट हो, उसके बाद एक बार आप फ्रंट कैमरा में शिफ्ट होकर दोबारा से अगर बैक वाले कैमरा में जाएंगे वीडियो में ही, तो उसके अंदर आप टू एक्स से ज़्यादा जूम कर नहीं पाएंगे। ये मेरे फ़ोन में तो है, मैंने मल्टीपल टाइम इस चीज़ को चेक कर लिया। आपके फ़ोन में है या नहीं है, अगर आपने लावा लिया है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही में एक चीज़ मैंने और नोटिस करी है, देखिए दूसरे अदर फोन्स हैं उनके अंदर जब आप डायनेमिक रिफ्रेश रेट पे रखते हैं तो जब भी, भी यहाँ पे फोन में कुछ हो नहीं रहा होता है, जैसे कि अगर आपने होम स्क्रीन लगा के छोड़ दिया है उसके अंदर सिक्सटी हर्ट्ज पे ही रिफ्रेश रेट कंटिन्यूअसली दिखाता है। लेकिन लावा के अंदर हर बार ही सिक्सटी हर्ट्ज से वापस से वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे चेंज करता है और ये चेंज होता है भले आप कुछ करें या फिर ना करें। इवन जब फोन लॉक होता है ना उसमें भी सिक्सटी हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे ये बार बार शिफ्ट करता है। इसी की वजह से आपको ज्यादा बैटरी ड्रेन इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। एंड इवन गाइज आप ये ना सोचे कि ये भाई सिर्फ और सिर्फ Bugs ही क्यों बता रहा है, एक्चुअल में इसका सॉफ्टवेयर का यूआई जो है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया है। यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स भी हैं, काफी सारे लोगों ने बोला कि इसमें फीचर्स नहीं दिया हुआ है, बहुत सारे टन्स ऑफ फीचर्स है जो कि आपके यूज के हो सकते हैं। कई लोग को ये वॉल्यूम अप एंड डाउन वाला बटन जो होता है ना वो बेसिकली मीडिया के साउंड को कंट्रोल करता है, इसको आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। और फोन को साइलेंट या रिंगर को थोड़ा सा साइलेंट या फिर तेज बढ़ाने के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, because यहाँ पे कोई साइड में स्लाइडर तो आता नहीं है। और बहुत सारे छोटे छोटे यहाँ पे कस्टमाइजेशन के भी ऑप्शन दिए हुए हैं। मैंने इसके अंदर Bgmi भी खेल करके देखा है। देखो भाई अभी तक की Bgmi के सर्वर चले नहीं है, तो मैंने यहाँ पे कोरियन वाला Bgmi रन किया था। कोरियन वाले Bgmi में मैंने एफपीएस मीटर भी रन किया, केवल ये देखने के लिए कि भाई एफपीएस वगैरह कैसे आ रहे हैं। तो मैंने गेम बेंच एक एप्लीकेशन आती है उसका मैंने यूज किया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को। मैंने जब गेम बेंच रन किया, इसमें एफपीएस जब आ रहे थे तो मैंने देखा कि भाई एफपीएस ड्रॉप ही नहीं हो रहे थे स्मूथ और एक्सट्रीम में। तो देखो भाई कोरियन वाले वर्जन में जब मैं गया था तो मेरी आईडी बहुत हाई लेवल पे तो थी नहीं, बेसिक पे ही थी, लेकिन फिर भी यहाँ पे पोचंकी वगैरह में भी मैं यार जंप किया, पे एनिमीज वगैरह से भी मैंने फाइट किया, वहां पे कोई मुझे खास फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने को मिले। और ये फोन मुझे बहुत ज्यादा हीट होते हुए नजर नहीं आया है। मैं अभी भी बाहर हूँ, धूप में हूँ, यहाँ पे काफी ज्यादा गर्मी भी है, लेकिन फिर भी इसका बैक ग्लास होने के बावजूद भी काफी ज्यादा ठंडा है, ये अच्छी बात है। कैमरे में मुझे क्या क्या देखने को मिला है तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो पसंद आ गई ना तो प्लीज भाई वीडियो कर दीजिएगा लाइक और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और कमेंट करके बताइए कि आपको क्या क्या डाउट है इस फोन के बारे में। मैं डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में सब कुछ कवर करने वाला हूं। चलिए अब चलते हैं आगे। देखिए यहाँ पे इनका प्राइमरी जो सेंसर है वो 50 मेगापिक्सल का है, नो डाउट काफी अच्छी फोटोज वो खींचता है। एंड इवन अगर नाइट की भी बात करें तो भाई जो डिटेल वगैरह आती है बहुत ही प्रॉपर आती है। लेकिन पता है यहाँ पे ये लैग कहाँ पे करता है, अगेन वहीं पे बात आ जाती है, सैचुरेशन इतनी ज्यादा हाई है इसकी वजह से कुछ लोगों को उतना अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन भाई मैं अपनी पर्सनली बात बताऊं तो मुझे फोटोज काफी ज्यादा पसंद आई हैं। बस एक ही बात लगती है, जैसे पोर्ट्रेट में इनका एच डिटेक्शन बहुत ही ज्यादा खराब है। साथ ही साथ में पोर्ट्रेट में अगर आप फुल बॉडी का अगर आप पोर्ट्रेट लेंगे तो जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के आगे वाला भी जो लैंड है उसको भी ब्लर आउट करता है, जो कि एकदम आर्टिफिशियल लगता है, थोड़ा सा नेचुरल लगना चाहिए। साथ ही में गाइस इसका जो अल्ट्रा वाइड Camera है ना, उसका जो कलर है मुझे वो ज्यादा नेचुरल और ज्यादा अच्छे लगे हैं कंपेरेटिवली इनके प्राइमरी सेंसर के। और मैं आप बताऊं, देखो इनको जो वीडियो क्वालिटी है ना, इनकी 4K video quality दे देते हैं 30 FPS पे, लेकिन EIS उस पर वर्क नहीं करता है, जिसकी वजह से थोड़ा सा शेकीनेस लगता है। लेकिन गाइज यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा दिमाग लगाया है और इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया है 2K video. जी हाँ, क्वालिटी भी अच्छी है और उसमें EIS भी वर्क करता है, जिससे कि बैक Camera से आप 2K में वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो एक अच्छी क्वालिटी भी आपको देखने को मिल जाएगी और EIS भी वर्क करेगा तो थोड़ा सा स्टेबलाइजेशन भी रहता है। लेकिन गाइज मैं यहाँ पे निराश हूँ। देखो फ्रंट सेल्फी Camera तो इनका ठीक ठाक है, पोर्ट्रेट में ही इनका HDR work नहीं करता है। जी हाँ, बैकग्राउंड में जो यहाँ पे बादल वगैरह है वो एकदम पूरा वॉश आउट होते हैं। ये फ्रंट Camera में भी है और बैक Camera में भी। इसको अपडेट के माध्यम से ठीक किया जा सकता है, ये लोग करते हैं कि नहीं ये इन पे डिपेंड करेगा। एंड इवन फ्रंट Camera में जो वीडियो है ना वो 1080p के रिजोल्यूशन पे तो है, तो यही चीज था। और, और भाई देखो चार्जिंग इनकी 50-55 मिनट में ये फिलहाल के लिए फुल चार्ज कर रही है, दे रहा है। और अभी आगे और फुल एंड फाइनल Review आएगा तब भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जितना बेबाकी से मैं आपको बता सकता था मैंने सब बता दिया इसके अंदर। अगर आप इस फोन को लेने की सोच रहे हैं, मेरे तरफ से तो भैया हाँ है, अभी भी मैं बोल रहा हूँ इसमें Bugs हैं वो फिक्स होंगे, और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये फोन जिस क्वालिटी के साथ में आ रहा है डेफिनेटली हाँ है।